Welcome to my ARCHEND HOUSE viewers, मैं हूं Architect Santanu. आज हम डिस्कस करेंगे दोनों भाइयों के लिए घर या दो लड़के के लिए अलग-अलग फ्लैट टाइप का House Design है। सो व्यूअर्स, हम चलेंगे डिटेल्स डिस्कशन करेंगे। पहले हम देखेंगे रोड लेवल से घर हमें कितना ऊंचा रखना होगा। दो फीट है, एट मीन्स प्लिंथ हाइट जो होगा दो फीट है। सो उसी हिसाब से यहाँ पे स्टेप भी हमने प्रोवाइड किया हूँ। दोनों साइड में हमने बैठने के लिए जगह भी दे के रखा हूँ, जिसमें कि दो फ्लैट के लिए दोनों साइड यूज कर सके। और इसको बनाने के लिए हमें टोटल देखिए फ्रंट में 35 फीट, 35 फीट और चौड़ाई में 20 फीट, टोटल 700 स्क्वायर फीट में हमने दो फ्लैट टाइप का घर बना सकते हैं या दोनों भाई के लिए एक घर हम बना सकते हैं। और 700 स्क्वायर फीट घर बनाने के लिए हमें कितना खर्च का ज़रूरत होगा वो भी हम डिस्कशन करेंगे। ये हमने वॉल क्रिएट कर लिया हूँ। वॉल के साथ साथ डोर विंडो भी यहाँ पे बना दिया हूँ। साथ में हमने Stair भी कहाँ से प्रोवाइड करना होगा ये Stair भी यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया हूँ। सो अब हम चलेंगे डिटेल्स हम डिस्कशन करेंगे। देखिए फ्रंट में हमें दो गेट दिया हूँ, जिसमें कि दोनों भाई यूज करें और एक ही Stair दे के रखा हूँ। एंट्रेंस के बाद ही हमें मिल जाएगा ये एक हॉल। हॉल के बाजू में हमारा Kitchen, Kitchen और बेडरूम के बीच में हमारा मिल जाएगा टॉयलेट और बिल्कुल पीछे हमारा बेडरूम दिया गया है। और एक ही हमने Stair प्रोवाइड किया हूँ, जो कि अलग-अलग डोर होगा प्राइवेसी के लिए। और देखिए आप जो हॉल रूम का size nine feet nine inch by इस तरफ टेन फीट सिक्स इंच, दोनों साइड सेम है, इसलिए हमने एक ही यूनिट का पहले डायमेंशन देख लेता हूँ। अब हम चलेंगे Kitchen के ओर। ये हमारा Kitchen है। फ्रंट में हमने यहाँ पे वेंटिलेशन दे दिया हूँ, Kitchen स्लैब साथ में। और Kitchen का जो साइज है six feet by six feet. Okay, next हम चलेंगे हमारा टॉयलेट। एक ही टॉयलेट एंड bathroom दिया गया है। बहुत ही छोटा जगह में ये House plan आज का बनाया गया है। टॉयलेट का size three feet four inch by six feet. और आप चलते हैं हमारा बेडरूम के ओर, सिंगल बेडरूम। आप चाहेंगे तो अगर फर्स्ट फ्लोर बना सकते हैं, Stair अवेलेबल है काफ़ी बड़ा और फर्स्ट फ्लोर में भी अच्छा खासा रूम बन जाएगा। और इस बेडरूम का size thirteen feet four inch बाई नाइन फीट। और ये था हमारा वन यूनिट का डायमेंशन, बाकी दूसरा यूनिट का सेम डायमेंशन होगा। और अब हम चलेंगे Stair के और थोड़ा सा Stair के बारे में डिटेल्स हम डिस्कशन कर लेते हैं। यहाँ से हमने Stair प्रोवाइड किया हूँ, Stair एक ही दे के रखा हूँ, बीच में रखा हूँ, जिसमें कि दोनों बराबर जगह में इसको यूज कर पाएँ। तो अब हम चलेंगे Stair जो है ये मैंने थ्री फीट फोर इंच का रखा हूँ, बड़ा रखा हूँ, दोनों यूज करेंगे इसीलिए। ट्रेड टेन इंच और जो राइजर होगा ये सिक्स इंच, काफ़ी कंफर्टेबल Stair है। सो व्यूअर्स, ये था बिल्डिंग का जो डायमेंशन। अब हम चलेंगे इस बिल्डिंग को बनाने के लिए हमें कितने खर्च आएगा वो हम डिस्कशन करेंगे। ये फ्रंट साइड और चारों साइड में इस तरह देखने मिलेगा। और अब हम चलेंगे इसका खर्च कितना आ सकता है। ये पैंतीस फीट बाई बीस feet, total seven hundred square feet by multiplied by twelve hundred per square feet, total eight lakhs forty thousand खर्च आएगा। ये भी एरिया के हिसाब से खर्च होगा। सो व्यूअर्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।